Hello friends, welcome again on Dhan Mantra channel. Yes bank आज क्यों फिसला? देखिए, आज तो YES BANK को गिरना नहीं चाहिए था, ये सभी के मन में था और सभी लोग आज बहुत निराश होंगे कि आखिर YES BANK क्यों गिरा। देखिए, मैंने अपनी तरफ से कोशिश करी है इसको एनालिसिस करने के लिए। देखिए, बेसिक रीज़न तो यही है कि YES BANK का जो काउंटर है शॉर्ट टर्म के लिए ऑपरेटर्स के ग्रिप में है। दोस्तों, आज तीन बड़ी अच्छी चीज़ हुई है, लेकिन उसके बावजूद YES BANK का काउंटर गिर गया। देखिए, अर्ली मॉर्निंग में एक लीडिंग बिजनेस चैनल पे एक लीडिंग एनालिस्ट थे, जो जिनका यूट्यूब चैनल भी है, YES BANK के बारे में काफ़ी यूट्यूब पे वो लिखते हैं। आज उन्होंने मार्केट ओपनिंग के पहले ही ये प्रोनाउंसमेंट किया था कि YES BANK का काउंटर आज तेज़ी रहेगी और उन्होंने कुछ टारगेट्स भी दिए थे, शॉर्ट टर्म के कुछ एम्बिशियस टारगेट दिए थे। और उन्होंने ये भी बताया था with the permission of the editor of that business channel कि वो अपने फॉलोअर्स को भी YES BANK रिकमेंड कर रहे हैं। देखिए, साढ़े दस बजे के करीब ई टी नाउ पे सीईओ प्रशांत कुमार जी का इंटरव्यू भी आया था और उन्होंने जो भी YES BANK के बारे में प्रेजेंट और फ्यूचर प्लान्स हैं उसको डिस्कशन किया। और अर्ली लेट आवर में आपने देखा होगा कि bank nifty में ज़बरदस्त रिकवरी आई। देखिए, bank nifty तो आज शुरू से ही पॉजिटिव जोन में था, लेकिन बाद के क्षणों में इसने एक ज़बरदस्त रिकवरी दिखाई थी। लेकिन YES BANK कहीं ना कहीं आपने देखा कि आज के पूरे रिकवरी प्रोसेस में bank nifty के और nifty में साथ नहीं दिया उसने। देखिए दोस्तों, इसका मेन कारण मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, कभी कभी क्या होता है कि जब भी आप नेशनल टीवी पे किसी भी शेयर के बारे में अगर आप बहुत ज़बरदस्त रिकमेंडेशन देते हैं और बड़े एम्बिशियस टारगेट देते हैं without any accompanying good news, तो कई बार लोगों को ये डाउट हो जाता है कि भाई ऐसा ये क्यों कह रहे हैं। तो मैंने अक्सर टीवी पे देखा है कि उसका जो नेक्स्ट लॉजिकल स्टेप होता है कि लोग वहाँ पे सेलिंग करने लगते हैं और जो ऑपरेटर होता है वो बहुत हावी हो जाता है। देखिए दोस्तों, शॉर्ट टर्म में जो YES BANK का काउंटर है ये देखिए ऑपरेटर्स के हाथ में है। देखिए, काफ़ी लिक्विड शेयर्स घूम रहे हैं, तो सेलर्स और बायर्स इनकी कतार लगी होती है। और आज तो आप हंड्रेड परसेंट ऑपरेटर ने टेक ओवर कर लिया था शुरू से ही, और ये and he took over this counter with vengeance in the sense कि भाई आज प्रशांत जी का इंटरव्यू भी आया और सवेरे सवेरे एक एनालिस्ट ने रिकमेंडेशन भी दिया, तो ये दिखाना चाहता था कि देखियो मैं इसे चलने नहीं दूंगा, और इनफैक्ट ऐसा हुआ भी।
आज YES BANK के काउंटर पे जो वॉल्यूम था वो करीब 10 करोड़ का था और 50 परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है। देखिए, चौदह रुपये पचासी पैसे पे YES BANK का काउंटर खुला था और खुला तो ये पॉजिटिव जोन में होता, लेकिन उसके बाद इसने गिरावट का ही रुख रखा। बीच में थोड़ा कंसोलिडेशन हुआ और एक समय इसने जो है चौदह रुपये पैंतालीस पैसे का लो भी बनाया था। एक समय तो ऐसा लग रहा था कि ये चौदह पैंतीस का जो क्रूशल सपोर्ट है वो तोड़ ना दे। तो दोस्तों, आज के इवेंट से आपको ये सबक लेनी है कि आज टोटल जो है ऑपरेटर का खेलना था इस काउंटर पे। तो दोस्तों, आपको YES BANK के काउंटर पे you have to be very patient and every dip you have to accumulate this stock. मेरा ये मानना है कल जो है YES BANK के काउंटर पे एक पॉजिटिव आपको चाल दिखेगी। देखिए दोस्तों, मैंने पहले भी लेवल दिए हैं, आपको चौदह रुपये पैंतीस पैसे का लेवल नीचे के साइड में वॉच करना पड़ेगा, उसके बाद चौदह रुपये पंद्रह पैसे और चौदह रुपये पाँच पैसे का। ऊपर के लिए चौदह पैंसठ, चौदह पचहत्तर और चौदह पंचानवे का level. Any very big long term move के लिए एक साइकोलॉजिकल बैरियर अभी शॉर्ट टर्म में पंद्रह रुपये का बन गया है, पंद्रह रुपया, पंद्रह पच्चीस, उसके बाद सोलह और सत्रह रुपये का है। दोस्तों, कोविड की वजह से आज प्रशांत कुमार जी ने बोला कि कई जो बड़े काउंटर्स हैं वहाँ रिकवरी का जो प्रोसेस है स्लो हो गया है। मेरे हिसाब से उसने भी थोड़ा सा एक डैम्पनर का काम किया, क्योंकि जब बाद में bank nifty रिकवर किया तो समवेयर लोगों के बैक ऑफ the mind में ये चीज़ें थीं। सो दोस्तों, आपको विचलित होने की ज़रूरत नहीं है। मेरा ये मानना है कल YES BANK में आपको पॉजिटिव क्लोजिंग दिखेगी। धन्यवाद।